इतना पुराना हमारा देश है, इसलिए केवल बदल के रखा जा रहा है क्योंकि इंडिया एलायनस बन गया और बीजे पी को ये लग रहा है कि थोड़े बहुत चार वोट इनके कम हो जाएंगे इंडिया एलायनस बनने से, तो वोट कम हो जाएंगे इसलिए भारत का नाम कल मान लीजिए इस इंडिया ऐलाइंस ने अपना नाम बदल के भारत रख लिया तो फिर भारत भी बदल देंगे फिर क्या भारत का नाम बीजे भी रखेंगे लेकिन जैसा आप लोग बता रहे हैं ऐसी उड़ती उड़ती हवा सुनी हैं ऐसा क्यों किया जा रहा है ऐसा कहा जा रहा है इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इंडिया नाम का कई सारी पार्टियों का एक एलाइंस बनाएं जिसका नाम इंडिया है तो अगर किसी पार्टियों का एलाइंस इंडिया बन जाता है तो वो देश का नाम बदल देंगे देश तो 140 क्रोड लोगों का है किसी एक पार्टी का देश थोड़ी है कल मान लीजिए इस इंडिया एलाइंस ने अपना नाम बदल के भारत रख लिया तो फिर भारत भी बदल देगे फिर क्या भारत का नाम बीज़्े पी रखेंगे या भारत का नाम फिर क्या रखेंगे मालो इंडिया एलायन्स ने कल एक मीटिंग करके अपना नाम इंडिया से बदल के भारत रख लिया तो क्या ये फिर भारत का नाम भारत बदल देंगे ये क्या मजाक है देश है भई देश इतने हजारों साल पुराना भारत देश है, इतनी पुरानी संस्कृती है इतना पुराना हमारा देश है उसका नाम इसलिए केवल बदल के रखा जा रहा है क्योंकि इंडिया एलाइंस बन गया और बीजेपी को ये लग रहा है कि थोड़े बहुत चार वोट इनके कम हो जाएंगे इंडिया एलाइंस बनने से तो वोट कम हो जाएंगे इसलिए भारत का नाम बदल दो, ये तो देश के साथ गड़्दारी है ऐसा लगता है कि देखें इंडिया एलाइंस के लिए जो इनका रेस्पॉंस है उस से लगता है कि बहुत ज़्दा बौकलाए हुए हुए जिस दिन इंडिया एलाइंस यदा उस दिन उन्होंने एक शगूफा छोड़ दिया one nation one election करेंगे divert करने के लिए attention one nation one election कीसे कर सकते हैं one nation one election से जन्ता को क्या फाइदा है मतलब मैं अगर आपको कौम वन नेशन वन इलेक्शन करेंगे कोई फायदा होगा आपके परिवार को कोई फायदा होगा बच्चों को कोई फायदा होगा कोई महंगाई कम हो जाएगी बेरोजगारी कम हो जाएगी वन नेशन वन इलेक्शन करेंगे वन नेशन वन इलेक्शन हो गया तो अगले चुनाव के पहले पांच हजार रुपय का सलेंडर मिलेगा और अगली बार फिर यह पांच हजार सलेंडर करके और कहेंगे दो सो रुपय कम कर दिये सलेंडर के तो यह बैसिकली काम नहीं करना चाहते हैं पांच साल काम नहीं करना चाहते हैं पांच साल मत् सनातन धर्म से, आप में से भी कई लोग सनातन धर्म के होगे, मुझे लगता है हमें एक दूसरे के धर्म की इज़त करनी चाहिए, एक दूसरे के धर्म के खिलाफ बोलना अच्छी बात नहीं है, गलत बात है, एक दूसरे के सब को एक दूसरे के धर्म की इज़त करनी